Two quantity option तब कारगर रहता है, जब एक item में दो अलग-अलग base unit होती हैं, जैसे की एक soft drink, इसके पास एक base unit जैसे की bottle हो सकती है, और दूसरी unit crate हो सकती है, जिसमें 12 bottle होती है ध्यान दें कि इस option को कारगर करने के लिए unit relation सक्षम होना चाहिए, इस उधारण में unit 1 से unit 2 के संबंध 12 होंगे Two quantity option को सक्षम करने के लिए जब आप billing mode पर हैं, menu दबाएं Bill settings को चुनने के लिए down arrow की को चार बार दबाएं, enter दबाएं विकल्प 28 जोकी two quantity mode है, उसे चुनने के लिए आप arrow की को 6 बार दबाएं, enter दबाएं Enable default के रूप में चुन लिया गया है, enable करने के लिए enter दबाएं Two quantity mode अप सक्षम हो गया है